सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं शानदार होंगे। आज हमारी जो सेशन होने वाला है ये a tiger in the zoo के बारे में होना चाहिए, होने वाला है। एमसीक्यूज का ये टॉपिक होगा, ठीक है। ये क्लास टेंथ की पोएम है जिसका आज हम Objective Type Question सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को without waste of any time. Dear student, ये टेस्ट सीरीज का पार्ट है, इसलिए आपको टेस्ट सीरीज जैसा ही मैं आपको बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर हमेशा मैं आपको वन टू फिफ्टीन बताता था, आज मैं फिफ्टीन टू थर्टी आपको बताने का क्वेश्चन, अ, कोशिश करूंगा। इस, इस टॉपिक के आपको फिफ्टी प्लस क्वेश्चंस अवेलेबल होंगे टेस्ट सीरीज में, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा। चलिए आज हमारा फर्स्ट जो क्वेश्चन है, which family does a, tiger belong to. जो टाइगर फैमिली है वो किस, जो टाइगर है वो किस फैमिली से बिलोंग करता है? ममल से, कैट से, कार्निवोरस से, ओमनीवोरस से। चलिए तो स्टार्ट करिए। कमेंट बॉक्स में आप लोग को कमेंट करना है, ठीक है। जल्दी से स्टार्ट आप लोग करिए, कीजिए, जल्दी सभी लोग ज्वाइन कीजिए, जल्दी से ज्वाइन कीजिए। ओके, कमेंट भी आना चालू हो गए हैं, बहुत बढ़िया। नेहा राठौर जी ने कमेंट कर दिया है, कुलदीप जी ने कमेंट कर दिया है। जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए आप लोग। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैं आप लोग को बता दूं, which family does a tiger belong. तो भैया टाइगर जो बिलोंग करता है वो करता है कैट फैमिली से, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा। वहां पे आपको कार्निवोरस अगर आप आंसर देते हैं तो आपका आंसर <clears throat> गलत हो जाएगा। जो फैमिली है वो कैट फैमिली है, ठीक है, इसलिए इसका आंसर बी सही होगा, ठीक है। तो ये चीज आप लोग को ध्यान रखना है देवियों सज्जनों। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो क्या है, तो वो है how does the tiger of the poem a tiger in the zoo walk in the cage. <clears throat> जो टाइगर केज में, अ, क्या कर रहा है, घूम रहा है, जो केज में वो क्या कर रहा है, अम, केज के अंदर है, टहल रहा है, वो कैसे मूड में टहल रहा है, स्केयर्ड, डिसअपॉइंटेड, स्लोली या फिर विथ प्राइड। कैसे, अ, किस तरह से वो घूम रहा है केज में, वॉक इन द केज। जल्दी से कमेंट कीजिएगा आप लोग। टाइगर भैया कैसे हैं भैया? एंग्री हैं, एंग्री। जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो ये लाइन है ना वॉक इन द केज वाली, ठीक है, तो यहाँ पर जो इसका वैसे आंसर है वो यहाँ पे स्लोली सही आंसर है, ठीक है, सी, लेकिन इसका आंसर एक्चुअली दिया गया है विथ प्राइड, ठीक है, लेकिन आप लोग को ध्यान रखना है इसका आंसर आप लोग ना सी लगाइए, सी सही है, स्लोली, ठीक है। स्लोली इसलिए सही है क्योंकि एक लाइन ऐसी मिली थी ना यहाँ पे कि आ-, आराम आराम से अंदर के अंदर वो क्या है वो घूम रहा है, है ना, इस तरह से कोई एक लाइन मिली थी, इसलिए आप इसको कर सकते हैं। वैसे आप इसे कमेंट बॉक्स में बताइएगा जि-, जो जो लोग अपने अपने हिसाब से, ठीक है। वैसे आंसर इसका विद प्राइड दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेकिन ऐसा विद प्राइड कहीं मिला नहीं है। Dash in a small pool of water where animals go to drink, ठीक है, इसका आंसर दीजिए। In a small pool of water where animal go to drink, river, lake, sea या वाटर होल। किस चीज की बात की गई है जहां पे एनिमल, एनिमल पानी पीते हैं आते हैं, उसे क्या कहा जाता है? जहां पे, अ, पोएट कहता है कि भैया बड़ी बड़ी घास के पीछे तुम छुप के रहो टाइगर, और उसका इंतजार करो, किसका? डियर का। डियर आए तो उसको तुम खा लो, ठीक है, उसका शिकार कर लो। तो यहाँ पे आप आंसर मुझे बताइए क्या होगा, रिवर, लेक, सी या वाटर होल्स। सो यहाँ पे आंसर मैं आप लोग को बता देता हूँ, यहाँ पे जो इसका आंसर होगा वो होगा 17 का D, water holes. Water holes की जो चर्चा है, जो बात है, वो आपको सीधे-सीधे एग्जाम, अ, पोएम में मिली भी है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो हमारी लाइन होने वाली है वो कौन सी होने वाली है, 18 नंबर। 18 नंबर क्वेश्चन क्या है, in the poem, in the poem A Tiger in the Zoo who is forcefully put in a cage, ठीक है, who is forcefully put in the cage, ठीक है, lazy, uh, loris, tiger, चीता, लेपर्ड, किसकी बात हो रही है यहाँ पे? किसको दबाव बस कहाँ रखा गया है? अ, केज के अंदर, जो जेल होती है ना, जेल कह सकते हैं, पिंजरा कह सकते हैं, पिंजरे के अंदर रखा गया है, वो बता दीजिए आप लोग। सो यहाँ पे 18 नंबर का आप लोग का जो आंसर मुझे पता चल रहा है, अ, 18 नंबर का, उसका जो सही आंसर है वो है टाइगर, ठीक है। टाइगर को जबरदस्ती बंद करके रखा गया है। क्वेश्चन नंबर 19 है, where should the tiger be as per your opinion, ठीक है, आपके ओपिनियन से क्या सही रहेगा, in the natural habit, in the artificial habit, in the cage, both B and C.
आप लोग के हिसाब से जो टाइगर है इसको कहाँ रहना चाहिए, आप लोग का क्या ओपिनियन है, टाइगर को कहाँ रहना चाहिए? जो उसका नेचुरल हैबिटेट है, जहाँ पे उसका नेचुरल आवास है वहाँ रहना चाहिए, या आर्टिफिशियल आवास उसको बना के उसको रखना चाहिए, या केज में जहाँ पे वो है वहीं पे सही है, या फिर बी एन सी दोनों? जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स पे। सब लोग ने ए बोला है, उसको नेचुरल जो उसका हैबिटेट है उसमें रहना दे, रहने देना चाहिए, और वो बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की हम बात करें, लिखा है what is brilliant in the poem tiger in the zoo. यहाँ पे ब्रिलियंट जो पोएम में यूज हुआ है टाइगर इन द जू में, उसका मतलब क्या है यहाँ पे? The eye, the tiger's eye, the stars, both A and B and none of the above. Question number twenty का आंसर आप लोग मुझे देंगे। जो ब्रिलियंट शब्द का यूज हुआ है वो किसके लिए यूज हुआ है देवी और सज्जनों, बताइए। सो डियर स्टूडेंट्स, मैं आप लोग को बताना चाहता हूं कि REWA INSTITUTE द्वारा मॉक टेस्ट भी लाया जा रहा है, जो 25 तारीख को दोपहर 2 बजे से सॉल्व कराया जाएगा। 2 से 4 बजे तक आप लोग एक बार उस पेपर में अपीयर हो सकते हैं। बिल्कुल ऑनलाइन पेपर होगा, ठीक है, और ऐसा पेपर होगा जैसे आप लोग एग्जाम देते हैं ना, उसी तरह से पूरे 20 यूनिट्स को कवर करके बनाया जाएगा। ग्रामर Literature के पार्ट्स रहेंगे, कुछ सरल कुछ कठिन क्वेश्चन के साथ रहेंगे, जैसा एग्जाम होता है ना सेम एज वैसा ही, ठीक है। तो आप लोग को बहुत ही ज़्यादा उसमें मजा आएगा, ठीक है। और उसे तुरंत आप लोग ज्वाइन करेंगे, ठीक है। और उसकी जो पूरी जो इन्फॉर्मेशन है सैटरडे तक आप लोग के ग्रुप में आ जाएगी। आप लोग के जो मित्र भाई हैं सब उससे जुड़ सकते हैं, कोई ऐसी बाध्यता नहीं है कि अगर आप REWA INSTITUTE से कोर्स लिए हैं तभी उसको आप सॉल्व करेंगे, ऐसा कोई बाध्यता नहीं है, सब सॉल्व कर सकते हैं। इसलिए अब दबा के उसको क्या करना है, अब सबको सेंड करना है, अपने दोस्त को, भाई को, मित्र को, फेसबुक में सब जगह उसको क्या करना है, से, अ, अ, आप लोग को शेयर करना है, ठीक है। सो डियर स्टूडेंट्स, मैं आप लोग को बता दूं क्वेश्चन नंबर 20 जो है उसका जो आपने आंसर दिया है वो सी दिया है और बिल्कुल सही है। टाइगर के लिए भी और स्टार दोनों के लिए इस शब्द का प्रयोग किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें, why should the tiger in the poem tiger in the zoo go near the water hole, ठीक है। तो यहाँ पे बात की जा रही है why does the tiger, tiger को क्यों कहा जा रहा है कि तुम यार वाटर होल के पास जाओ, क्या रीजन है इसका, पोएट के द्वारा क्यों कहा जा रहा है ऐसा। तो यहाँ पे टू ड्रिंक वाटर, पानी पीने के लिए, टू टेक अ बाथ, नहाने के लिए, to search his prey and victim, अपने जो शिकार को ढूँढने के लिए जाओ। तो यहाँ पे नन ऑफ द अबव या किसी के लिए मत जाओ। तो भैया जल्दी से बता दीजिए क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर क्या होगा। यहाँ पे आप लोग के जो आंसर हैं वो सी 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 आ रहे हैं, ठीक है। भागीरथ जी बहुत बढ़िया। सो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे आंसर सी बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलते हैं। ट्वेंटी पे ये लिखा हुआ है कि who do you think in the tiger's favourite prey as per the poem, ठीक है। जो टाइगर का सबसे फेवरेट प्रे है, सबसे आ, कहना चाहिए फेवरेट शिकार है, वो क्या खाना है? वो दाल चावल खाता है, रोटी सब्जी खाता है, क्या खाता है? जल्दी से आप लोग मुझे बता दीजिए। यहाँ पे कुछ चीजें लिखी हुई हैं, आप लोग मुझे बताइए। मेरा तो दाल चावल रोटी सब्जी है, ठीक है। मुझे ये चार चीजें बहुत पसंद है और यही मैं खाना पसंद भी करता हूँ। इसके अलावा मुझे जो मिलता है कभी कभार खा लेता हूँ, लेकिन मज़ा उतना नहीं आता। सो, यहाँ पे सब लोग बोल रहे हैं प्लम डियर, बहुत बढ़िया, excellent work, excellent. B is the right answer. Plump deer मतलब मोटा ताजा जो हिरण होता है ना, वो इसको खाने में बहुत इसको अच्छा लगता है, ठीक है। आगे चलते हैं। How does the tiger terrorise terrorise the villagers as per the poem a tiger in the zoo, ठीक है। इसका आंसर आप लोग मुझे बताइए। How does the tiger terrorise the village, मतलब कैसे uh, जो है टाइगर लोगों को डराए, ठीक है। इसके बारे में क्या पोएम में ऐसा जिक्र किया गया है, उसका आप आंसर देंगे। आ लाउड रोर, बढ़िया तेज से बढ़िया वो रोरिंग करे, चिल्लाए, है ना। Pouncing on them, chasing them, ठीक है। और opening out his long sharp teeth and powerful claws. जल्दी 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 कमेंट करिए। सो डियर स्टूडेंट्स, आप लोग के जो आंसर आ रहे हैं, जहां तक मैं समझ पा रहा हूं, वो आंसर जो हैं वो हैं आप लोग के डी, ठीक है। तो 23 का डी बिल्कुल सही है, क्योंकि पोएट बोलते हैं कि भैया जाओ वहां पे और क्या करो, अपने लंबे लंबे जो दांत है ना, शार्प नुकीले नुकीले, उसको दिखाओ, और अब जो तुम्हारा पावरफुल वो है, क्या बोलते हैं, पंजा, उससे जानते हैं उसके जो पंजे में इतने बड़े बड़े नाखून होते हैं, दो तीन, दो दो तीन तीन इंच के अंदर, और उसी के सहारे तो वो क्या करता है, शिकार कर लेता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 पे चलते हैं। देवी सज्जनों, जैसा कि आप लोग जानते हैं टेस्ट सीरीज का एक पार्ट है और मैं हमेशा आपको क्वेश्चन नंबर वन से 15 कराता था, आज मैं 15 से 30 कराने की सोच के चल रहा हूं, ठीक है। और आप जितना आगे जाएंगे ना, उतने आपको डीप क्वेश्चन मिलेंगे, उतना आपको टफ क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। According to the poet Leslie Norris, why has the tiger lost his strength? तो लैरी जो हमारे लेस्ली नॉरिस हैं, जो हमारे पोएट हैं, उनके अकॉर्डिंग पोएट की जो जो टाइगर की स्ट्रेंथ है वो कैसे कम होती जा रही है, कहाँ से वो घट गई है, तो ये आप लोग मुझे बताइए। पोएम में अभी कुछ देर पहले मैंने बताया था, अगर आपने पोएम की समरी नहीं पढ़ी लाइन बाय लाइन, तो लाइन बाय लाइन देखिए, वो अवेलेबल है आपके वीडियो पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो आंसर आ रहे हैं आप लोग के, नेहा जी बिहाइंड बार्स सी कुछ लोग दे रहे हैं, कुछ लोग डी दे रहे हैं, भागीरथ जी डी बोल रहे हैं, ठीक है, कुलदीप जी सी बोल रहे हैं, ऑल ऑफ द अबव बोल रहे हैं ट्वेंटी फोर।
देखिए मैं आप लोग को बता दूं, जो डायरेक्ट क्वेश्चन था वो यही लिखा था, lost his strength behind bars, ठीक है। तो behind bar is the right answer, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। एक चीज और मैं आप सभी को बता दूं, आप लोगों को अपने मन गढ़ंत कहानियां नहीं बनानी कि वो अंदर है तो भूखा होगा, बीक कमजोर हो गया होगा, बूढ़ा हो गया होगा, तो अपने से ये दिमाग नहीं लगानी है आप लोग को, ठीक है। दिमाग जो वहां पे लाइनों में लिखी हुई चीज है, जैसे लिखा हुआ है बिहाइंड बार्स, तो वो लिखा है वहां पे, इसलिए ये आंसर है, ठीक है। अब आप सोच रहे हो कि वो उसके जेल के अंदर, उस पिंजड़े के अंदर बंद है तो खाने को नहीं पा रहा, बुढ़ा गया है तो उसको जो है उसकी स्ट्रेंथ लॉस हो गई है। In the poem A Tiger in the Zoo the tiger ignores the visitors because, ठीक है। इन द पोएम, इस पोएम में जो tiger in the zoo poem है उसमें जो विजिटर को वो इग्नोर कर रहा है उसकी बात की जा रही है, ऐसा क्यों? तो he does not find them interest, he hate to entertain them, और they do not offer him food, none of the above. बताइए इसका आंसर क्या होगा? 24 का आंसर, 25 का आंसर सॉरी, आप लोग बताइए। स्टार्विंग तो बोला है, स्टार्विंग बोला है, वो स्टार, स्टार्विंग, स्टार्स है चमकना, स्टार्विंग भूख वाला नहीं है बंधु भागीरथ जी। रश्मि जी बोल रही है बी होगा सर, नेहा जी बोल रही है बी होगा, कुलदीप जी बोल रहे हैं पोयम में, नेहा जी हंस रही हैं, ठीक है हंस लीजिए आप लोग भी। ध्यान दीजिए यहाँ पे 25 का आंसर क्या होगा मैं आप लोग को बताऊं, he does not find them interesting, ना ये आंसर नहीं है। He hates to entertain them, yes वो जो शेर है ना, जो बाघ है ना, उसकी सब लोग जाके क्या करते हैं, सेल्फी लेते हैं उसके साथ, बोलते हैं ए थोड़ा सा इधर करो फेस, लो तुम्हारे साथ फोटो लेते हैं ऐसे करके। अब वो पिंजरे के अंदर बेचारा बंद है, इतना कितनी फोटो देगा यार, आप ही बताओ। आपकी अगर आप किसी की फोटो, अ, क्लिक करने लगो कितनी फोटो क्लिक करोगे, 10 20 100 50, उसके बाद आप भी उब जाओगे यार क्या आप दिन भर फोटो खिंचाते रहते हो यार। और अगर आप फोटो खिंचाओगे तो आप भी क्या होगा कि 10-20 फोटो खिंचा पाओगे किसी के साथ, उसके बाद आप भी बोलोगे क्या यार फोटो फोटो लगा के रखा है। अब वो तो बेचारा एंटरटेन ही कर रहा है आप लोग को, तो वो अब ऊब चुका है, वो सोचता है एक बार निकल तो जाने दो फिर बताता हूँ मैं तुम लोग को। He hates to entertain them, वो उसको एंटरटेन बिल्कुल पसंद नहीं क्योंकि खूब एंटरटेन उसने करा दिया आप लोग का। क्वेश्चन नंबर 26 पे चलते हैं देवियों सज्जनों, ध्यान से। Why do you think the tiger of the poem A Tiger in the Zoo stops at the brilliant star? ठीक है, क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर आप लोग मुझे देना है। यहाँ पे जो ब्रिलियंट स्टार्स की बात की गई है वो आप लोग मुझे बताइए, उसमें क्या सही है आंसर में, जल्दी से आप लोग मुझे बताएं, बताएंगे।
स्नैरलिंग है वो जो आप स्टार्विंग बोल रहे हैं ना, वो स्नैरलिंग है Bhagirath ji. So dear students, यहाँ पे 26 का आंसर जो आप लोग मुझे दे रहे हैं वो लगभग लगभग ए ए ए ए ए दे रहे हैं और बिल्कुल A is the right answer है। और because they are shining freely in the sky, क्योंकि जैसे वो चंद्र, वो जो स्टार्स हैं ना वो चमक रहे हैं ना, अम, खुले हुए आसमान में, वैसे ही ये भी ना खुले जंगल में घूमना चाहता है। जो हमारा शेर है, हमारा जो टाइगर है, वो क्या है, खुले जंगल में घूमना चाहता है, लेकिन आप लोग उसको ना क्या करके रखे हो, बंद करके रखे हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 27 की अगर हम बात करें, why do the cars patrol at night, sorry, why do the cars patrol at night near the zoo as mentioned in the poem a tiger in the zoo, ठीक है। मतलब जो टाइ-, जो पेट्रोलिंग कार है ना, जब वो नियर जा, जू में जाती हैं तो उसके लिए क्या यहाँ पे मेंशन किया गया है a tiger in the zoo poem में, ठीक है। तो उसमें आप जल्दी से बता दीजिए 27 का आंसर। 27 का आंसर क्या होगा देवी सज्जनों, जल्दी से बता दीजिए मुझे। 27 का आंसर जल्दी से बता दीजिए मुझे। 27 का डी होगा, बोथ बी एंड सी, ठीक है। तो यहाँ पे 27 का बी होगा, मतलब for supervision of the animal lodged in the zoo, मतलब वहाँ पे एनिमल का सुपरविजन करने जाते हैं, और for safeguarding the animal lodge in the zoo, मतलब जो वहाँ पे, अम, एनिमल्स हैं उनको रखवाली करने के लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये चीजें हैं, आप लोग को ध्यान रखिए, ध्यान रखना है। और इसका आंसर अगर आप लोग ने डी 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 दिया है, is the right answer. Question number हम 28 पे चलते हैं देवी सज्जनों। लिखा है where do you think the tiger should be snarling, ठीक है। सबसे पहले मुझे बताइए आप लोग स्नैरलिंग का मतलब क्या हो, क्या होता है? स्नैरलिंग अच्छा शब्द है ना, snarling, snarling. So in the cage, in the jungle edge, in the visitor, ठीक है। और फिर क्या लिखा है आपका, एट द केयरटेकर्स। किसको, अ, स्नैरलिंग करने की बात यहाँ पे की जा रही है? पोएट क्या बोलते हैं, स्नैरलिंग करो करो, कहाँ पे जाके, जहाँ पे जो जंगल के किनारे घर बना के रह रहे हैं ना उनके पास, ठीक है। तो यहाँ पे जो होगा एट द जंगल एज, जंगल के किनारे, मतलब जो लोगों को डरवाने के लिए जो बात करना चाहिए तुमको, स्नैरलिंग है ना, ऐसी बात करनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए आपको समझ में आ गया होगा। आज के सेशन में मैंने आपको 28 क्वेश्चन बताए हैं डियर स्टूडेंट्स।
अगर आप लोग भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसमें आपको 6000 क्वेश्चन मिलेंगे, 4000 Literature के होंगे, हर टॉपिक से 50 प्लस क्वेश्चन मिलेंगे। ये <clears throat> टेस्ट सीरीज जो है वो आपको REWA INSTITUTE app में मिलेगी। तो सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर या डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से REWA INSTITUTE app डाउनलोड करना है और फिर इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करना है और खूब एंजॉय करना है एक महीने जब तक पेपर नहीं हो जाता। इसमें आपको मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, ठीक है, और मॉक टेस्ट जो होंगे वो बिल्कुल ऐसे होंगे जैसे एग्जाम में नहीं आते पेपर, उस तरह से उसमें आपकी रैंक पता चलेगी, ठीक है। और मॉक टेस्ट जो है वो आपको एक एक करके ऐसे, अ, दो दो तीन तीन दिन के गैप में मिलेंगे, जिससे आप लोग की तैयारी जो है बेस्ट हो पाए, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पे। और सभी लोग जितने ऑनलाइन है सभी लोग दोबारा जुड़िए, हम लोग पढ़ने वाले हैं एक और सॉन्ग, ठीक है। Thank you.